सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल टेग विच चंजे को और साधी साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए और ओल पर सेट कर दीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे हैं नमस्कार दोस्तों तो फिर सेम लोग आ गए हैं और एक नहीं वीडियो का साथ तो आज हम लोग बात करेंगे कि भाई फेस्बुक जो है आप जो भी फेस्बुक में एक्टिविटी करते हो आपका जो इंफ्रमेशन होता है वो किस-किस एप्लिकेशन को सेर किया जाता है तो ह चली शुरू करते हैं प्लेज वीडियो को जरूर लाइक सेर और सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा ताकि इसी तरह का वीडियो आपको आगे भी मिलता रहे सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा अपना फेस्बुक एप्लिकेशन पर इससे पहले आप चेक कर लेना कि अपना फेस्बुक एप्लिकेशन जो है अपडेट है या नहीं प्लेज तोर पर जाकर ठीक है उसका बाद ऊपर में आपको थ्री लाइन का उप्शन मिलेगा तो यहां पर थ्री लाइन पर आपको क्लिक कर लेना है उसका बाद नीचे आने का बाद सेटिंग और प्राइब एक करें है कोँ सा क्विकेशन जो है आपका एकविकेशन जो है आपका फह दर में जया रहे है ओंट आपको क्लिक कर देना है कर Blue को इहां पर आपको छोडीनोंkes और वह लिक किया जा रहा है मतलब दिया जा रहा है तो थारट爸爸's संअथ जो है आपका जो activity है यहाँ पर देखें यहाँ पर लिखा गया है this summer of the 183 apps and websites they have share your activity ठीक है तो जो भी आप activity करते हो तो facebook में उसका information इन सब को दिया जा रहा है क्यों देते हैं तो भाई example पकर लो true caller ठीक है जब भी आप true caller open करोगे तो अगर पकल लो आपने facebook पर कोई सामान search किया था ठीक है कोई सामान आपने वहाँ पर ढूंदा था तो वही चीज का advertisement जो है आपको true caller में दिखाए जाएगी भाई यह आत्मी जो है facebook में यह चीज ढूंड रहा था तो आपको इसी का advertisement इसको show करना है ठीक है तो जो भी application में आप जाओगे उसी का आपको advertisement show करेगा ठीक है तो यही जो है main reason है आपका activity share करने का और इसका जो है facebook पेसे भी लेते हैं इन application से जिसको भी यह share किया जा रहा है ठीक है और आप यहाँ से clear history भी कर सकते हो सब clear कर सकते हो और बागी रहा इसको आप बन करने का तो बन करने के लिए आपको इसको बेक करना है बेक करने का बाद इसको आपको more option पर जाना है यहाँ पर आपको minus future activity का option मिलेगा तो यहाँ पर आपको click कर लेना है किलिक करने का बाद नीचे में आपको फिर से वही ऑप्जन मिलेगा मैनेस फीर्चर Eeัν को क्दवीटी तो यहाँ प्याँ प्यूसर कर देना है गृच करने बाद यहां पर आपको एक्टिव टार ऑप अप्जन मिले घृचा अपको क्लिक कर देना है तो इसका बाद अपको ट यहां पर जो है only activity के बारे हैं बताया गया है कि आपका activity यहां पर only जो है information जो भी है आपको दिया जा रहा है दुसरा application को दिया जा रहा है तो यहां पर आपका phone नंबर आपका email ऐड़ी यह सब के बारे में यहां पर कुछ भी जिखर नहीं किया गया है ठीक 잡아 तो उनके बारे में मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है, फिर भी आप जो भी एक्टिविटी करते हो, तो वही चीज जो है दूसरा अप्लिकेशन को share किया जाता है, तो आपने देख लिया कौन सा कौन सा अप्लिकेशन को share किया जाता है, तो इसी तरह का information और tech वीडियो दे